मैं आपको assurance देती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी दुबारा नहीं सोचोगे कि मैं बिना coaching के cat clear कर सकता हूँ या नहीं आप definitely self prepare कर सकते हो and इस वीडियो में आपको पूरा एक road map मिलेगा कि आपको क्या क्या करना है और कैसे करना है you know मेरा एक कजन मर्चेंट निवी में है and उसकी ship पे एक ऐसा person है जो की cat exam की तयारी कर रहा है so मेरे कजन के थुरू उनोंने जब मुझे ये सारे questions भेजे I realized how much effort will I have to put in for this video because हो सकता है इस पूरे country या even country के बाहर कोई ऐसा person बैठाओ जो coaching attend नहीं कर सकता let us talk about it step by step कि आपको अपनी पूरी preparation journey में क्या क्या चाहिए सबसे पहली चीज़ that you need to arrange are concept videos cat का syllabus काफी vast है और अगर आप उस syllabus के साथ already familiar नहीं हो तो आपको अपनी foundation को build करने के लिए कुछ concept videos चाहिए ऐसा समझो कि अगर आप coaching ले रहे होते तो कोई teacher आपको live हर दिन आके पढ़ाता चाहे offline या online लेकिन इस case में अगर आप self prepare कर रहे हो तो शायद वो जो books आप use कर रहे हो वो sufficient ना हो to understand those concepts आपको हो सकता है जरूरत पढ़े कि कोई आपको वो concept समझाए उसके लिए आपको concept videos की जरूरत होती है और वो सबसे best मिलती है इन चैनल्स पे quantitative aptitude के लिए आप दो options यूज़ कर सकते हो रवी प्रकास सर का चैनल है रोधा और उधित सर का चैनल है MBA पाटशाला हर परसन को जरूरी नहीं है कि एकी टीचर से सब कुछ समझ में आए तो आप चेक कर सकते हो दोनों चैनल जो अच्छा लगे वो चूज़ कर सकते हो DILR के लिए एलीट्स क्रेड इस दी बेस्ट चैनल जिस पे काफी अच्छी टाइप्स डिसकस्ट है और हर टाइप के अंडर बहुत से क्वेस्टन भी समझाए गए है वी आर्सी के लिए या तो आप शबाना मैम को फॉलो कर सकते हो जो की अनकाड़िमी के एजुकेटर है या फिर के जेजोस्पीक्स एक चैनल है जो की करियर लॉंचर के साथ एसोसीएटिन है आप उनको भी फॉलो कर सकते हो लास्ट यर मैंने काट 22 वाले सुडेंट्स के लिए एक एकसल शीट बनाई थी जिसमें मैंने कॉंटिटिटिव एप्टिट्यूड की ये सारी वीडियो को एक सीक्वेंस में डाल दिया था तो मैंने सोचा कि काट 23 वालों को भी एक गिफ्ट देते हैं अब आपने बस सिंप्ली जिस भी टॉपिक के उपर पढ़ाई करनी है उस टॉपिक पर क्लिक करो and you will get to know कि पहली वीडियो कौन सी देखनी है दूसरी वीडियो कौन सी देखनी है and so on इस प्लेलिस्ट के इलावा दूसरी चीज जिसकी जरूरत आपको पढ़ेगी that is mock test आपको शुरू में बहुत जादा mocks लेने की जरूरत बिलकुल भी नहीं होती है सिरफ कुछ mocks लेने होते हैं just to understand कि exam का pattern कैसा है syllabus कैसा है ऐसे mocks आपको towards the end of preparation free में भी मिल जाते हैं उस समय तक I will create a list of free mocks for you लेकिन अभी के लिए सिरफ starting में समझने के लिए कि cat का pattern कैसा है कैसे difficulty level के questions आते हैं आपको कुछ mocks ज़रूर देने चाहिए अब या तो आप free mocks ले सकते हो या फिर के एक ऐसी book ले सकते हो जिनके बार मैंने last year भी इस channel पर mention किया था और मैंने उनके साथ इस वीडियो के लिए partner भी किया है which is Oswal Books Oswal Books की ये book आती है called 15 cat mocks इसमें 15 ऐसे mock test given है जो कि उन्होंने cat के pattern पर बनाए है सो शुरू में ये दिखाते हैं कि कौन से कौन से chapters में से कितने question cat exam में आते हैं और फिर उसी pattern के basis पे इन्होंने 15 ऐसे mock test design किये हैं जिसको attempt करके आप ये figure out कर सकते हो कि आपके weaker areas कौन से हैं and accordingly आप अपनी preparation को start भी कर सकते हो इस book को recommend करना में इसरे भी पसंद करती हूं क्योंकि इसका जो analysis है उसमें ये show करते हैं कि कौन सा question किस type से आया था so ultimately I get to know कि मेरी कौन से type week है and अगर मुझे किसी भी particular mock test का detailed solution देना हो तो मैं simply एक बार code scan करके वो solution भी ले सकती हूं मैं को काफी अच्छा लगा था कि last time जब मैंने ये book channel पर recommend की थी तो एक potential cat 2020 topper के father का email आया था मुझे and he praise this book a lot so I would highly recommend to check it out link आपको pinned comment or description में मिल जाएगा third चीज जिसके आपको ज़रूरत पड़ेगी that is question bank आपके पास कोई ऐसा resource होना ज़रूरी है जिसको देख करके आप question solve कर पाओ हो सकता है कि आपको इस self preparation book यूज़ कर रहे हो market में बहुत सी books available है आप कोई भी buy कर सकते हो कोई भी edition भी use कर सकते हो second hand भी use कर सकते हो बहुत सरा coaching material भी second hand available होता है साथी साथ आप जो concept videos देख रहे होगे उसमें भी बहुत से questions solve कराए जाते हैं जिनको आप note करके रख सकते हो इसके इलावा जितने भी online question banks मुझे मिल पाए थे वो भी मैंने उसी excel sheet में add कर दिया है आप उसको भी check out कर सकते हो so अब आपके पास हर single topic की repository भी होगी to practice all these questions questions का basic purpose सिरफ एक ही होता है प्री pdf मिलती है online हर single section की उनको भी use कर सकते हो मैंने इस channel पे थोड़े दिन पहले एक video बनाई थी called daily routine उसमें मैंने ये बताया था कि आपको अपना syllabus जुलाई या ऑगस तक खतम कर लेना चाहिए तो ये जो question bank है इसकी सबसे ज़ादा जुरूरत आपको पड़ेगी after July जब आप mocks लोगे and आपको realize होगा कि आपका कोई particular section weak है उस समय आपको questions चाहिए होते हैं to further strengthen that section तो अभी से उतनी ज़ादा जुरूरत नहीं है अभी सिरफ foundation के लिए questions चाहिए है fourth resource जो आपको चाहिए that is doubt solving क्योंकि आप questions solve करोगे अगर कोई question आपसे solve नहीं हुआ तो वो doubt बनता जाएगा और अगर doubts resolve नहीं होगे तो foundation strong नहीं होगी इसलिए आपको कुछ ऐसे resources चाहिए जो doubts solve कर पाएं इसके लिए number one resource है iquanta का facebook group इस group में इतने सारे cat aspirants active होता है कि आप जैसे ही question डालते हो within a few minutes कोई ना कोई तो आपको comments में answer दे ही देता है इसके इलावा आप telegram groups पी use कर सकते हो reddit पी use कर सकते हो और पागलगाय एक website है वो भी use कर सकते हो make sure कि अगर आपकी journey में कोई भी doubt आरा है formula book एक ऐसी book होती है जिसमें आपके सारे concepts, formulas, tricks easily mentioned होते हैं ताकि आप अच्छे से revise कर पाओ लेकिन example देने के लिए उसी excel sheet में मेरी खुद की formula book added है इसके इलावा तथागत एक institute है जिनकी formula book available है और unacademy की भी एक formula book इसमें available है I would still suggest formula book best तभी काम करती है जब आप खुद concept videos देखते हो और formulas को note करते हो so that is why देख ज़रूर लो for a reference but अपनी formula book खुद बनाओ final resource that you need is discipline और motivation सोचो, coaching आपके लिए सबसे बड़ा rule क्या प्ले करती है वो आपको एक structure देती है कि हर दिन आपको क्या करना है उसके कारण आप discipline रहते हो कि हाँ ठीक है मुझे पता है कि आज मुझे ये class अटेंड करनी है आज मुझे इतने questions solve करना है उसके लिए सबसे पहले तो आपको self-discipline बनना पड़ेगा and secondly मैंने एक video बनाई थी daily routine जिसमें पूरे साल का एक timeline given है कब तक syllabus खतम करना है कितने questions करना है कितने घंटे देने एक दिन में उस video को सरूर देखना पाकी motivation मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ी सी overrated होती है मैं ultra consistency में believe करती हूँ अगर आपका सपना clear है तो महनत तो आपको खुदी करनी पड़ेगी कोई आपको एक दिन मोटिवेट कर देगा दो दिन मोटिवेट कर देगा ultimately महनत आप नहीं करनी होती है तो वो जो एक दो दिन की motivation है वो तो इस channel पर मैं देती ही रहूंगी लेकिन जो चीज मैं चाहती हों कि आप में आए that is the ability to trust yourself that you can do it अगर आपकी पूरी cat preparation journey में आपको कभी भी कोई भी doubt आता है अपने मन में मत रखो इस channel की latest video पे एक comment आड कर दिया करो and I will definitely reply to it Tuesday, Thursday, Saturday 7 p.m. new videos आती हैं so कोशिश करो उसी दिन आड कर दिया करो and I will surely reply to it अगर ये video अच्छी लगी हो do give it a like so that it reaches to many many students चाहे फिर वो किसी शिप पे किउना बैठे हो thank you so much for watching this